ये जो फ्रूट आप देख रहे हो, ये एक बहुत ही ज़्यादा रेयर फ्रूट है और इंडिया में इसके प्लांट बहुत कम मिलते हैं। और ये जो फ्लावर आप देख रहे हो, ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है देखने में और इसी फ्लावर से ये फ्रूट बनता है। तो ये प्लांट आप अपने घर में ज़रूर लगा सकते हो। अगर आप ये प्लांट अपने घर में लगाओगे तो जो आपके पड़ोसी हैं वो भी पूछेंगे कि भाई ये प्लांट आप कहाँ से लेकर के आए। और दो से तीन साल में ही आपको ये प्लांट इतने फ्रूट दे देगा कि आपका पूरा परिवार भी मिलके इसके फ्रूट नहीं खा पाएगा। तो चलिए इस वीडियो को आप पूरा देखिए ताकि आपको सारी नॉलेज मिल पाए।
So hello guys welcome back to a new video. आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी बेल के बारे में जो आप लोग अपने घर में लगा सकते हो और इसके मल्टीपर्पज़ यूजेस हैं। यानी कि इसका जो फ्लावर है, फ्लावर देखने में काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगता है और जब इसके ऊपर फल आता है, इस इस बेल के ऊपर फल आता है तो वो फल भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है और उसके हमारी हेल्थ में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं इस प्लांट का क्या नाम है। तो ये है पैशन फ्लावर। तो इसका क्योंकि जो फ्लावर है इसको पैशन फ्लावर बोलते हैं और इस प्लांट को बोल देते हैं पैशन फ्लावर वाइन। तो ये काफ़ी अच्छा प्लांट है। सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ, ये प्लांट ज़्यादातर पाया जाता है साउथ अमेरिका में। तो साउथ अमेरिका में घर घर में ये प्लांट होता है और हर आदमी के घर में आपको प्लांट लगा हुआ मिल जाएगा और इसका जो फ्रूट है वो वहाँ पे बहुत लोग खाते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको मैं ये बताता हूँ कि इस प्लांट को आप लोग अपने घर में कैसे ग्रो कर सकते हो। तो ये प्लांट सीड से भी ग्रो किया जा सकता है और ये प्लांट कटिंग से भी ग्रो किया जा सकता है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ये प्लांट कटिंग से ग्रो करें, क्योंकि आप ये देखिए जो इसका ये फ्लावर है, अगर आपको सेम टू सेम इसी तरीके का फ्लावर चाहिए तो आप इसको कटिंग से ग्रो कीजिए। अगर आप इसको सीड से ग्रो करोगे, जैसे कि जो इसका ये फ्रूट है जब ये पक जाएगा पूरा, इसके अंदर से जो सीड्स निकलेंगे, अगर आप उन सीड्स को ग्रो करोगे तो क्या होगा, प्लांट तो यही ग्रो होगा, लेकिन कई बार क्या होता है जो पॉलिनेशन होती है उसकी वजह से थोड़ा सा वेरिएशन आ जाता है जो हम सीड से ग्रो करते हैं पौधा। तो अगर आपको बिल्कुल मदर प्लांट चाहिए, कोई सेम टू सेम प्लांट चाहिए, तो आप वो प्लांट ग्रो कीजिए जो कटिंग से उगाया गया हो। अगर आप नर्सरी से भी लेके आ रहे हैं तो आप ऐसा प्लांट लेके आइए जो कटिंग से तैयार किया गया हो। बीज वाले पौधे में कोई गारंटी नहीं है कि वो कैसा प्लांट निकलेगा, क्या निकलेगा, जब तक उसके ऊपर फल ना आए। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि कटिंग से इसको ग्रो करना सही रहेगा। अब आपको ये जानना भी ज़रूरी है कि इसकी कटिंग लगाई कौन से मंथ में जाती है। तो इसकी कटिंग आप लोग स्प्रिंग सीज़न में लगा सकते हो और रेनी सीज़न में बहुत ईजीली इस पौधे की जो कटिंग है वो ग्रो हो जाती है। तो ये देखिए यहाँ से ऊपर से जो इसकी कटिंग है ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, तो ऐसी कटिंग आप लोग ग्रो ना करें, आप लोग थोड़ी हार्ड कटिंग ग्रो करें, क्योंकि जो थोड़ी हार्ड कटिंग होती है वो जल्दी ग्रो होती है। ये सॉफ्ट कटिंग ग्रो नहीं होगी, ये गल जाती है, इसमें फंगस की प्रॉब्लम आने लगती है और काफ़ी सारी डिजीज़ और पेस्ट इस पर अटैक कर देते हैं। तो चलिए, और अब आपको मैं दिखाता हूँ कि ये प्लांट ज़मीन में कहाँ पे लगा हुआ है। तो ये देखिए, ये जो पौधा है ये यहाँ पे ज़मीन में लगा हुआ है और ये इसका बेसल पोर्शन है, यानी कि ज़मीन में से ये इतना मोटा यहाँ से प्लांट आप देख सकते हो ये हो चुका है।
और ये देखो कितना मोटा ये प्लांट हो चुका है यहाँ से, काफ़ी ज़्यादा इसने मोटाई ले ली है प्लांट ने, तो इसलिए इस पर इतने ज़्यादा फ्लावर आ रहे हैं। तो अगर आप इसको गमले में लगाएं तो आप गमला इससे इसमें जितना बड़े से बड़ा ले सके वो लें, क्योंकि जितना ज़्यादा बड़ा गमला होगा उतना ही अच्छा इसके ऊपर फ्लावर आएगा और जितना अच्छा फ्लावर आएगा उतना ही अच्छा फिर इसका फल बनेगा। यानी जितने ज़्यादा फ्लावर उतने ज़्यादा फल। अगर आप इसको किसी छोटे गमले में लगा दोगे तो छोटे गमले में क्या होगा कि इसके जो ये फल हैं ये फल ठीक तरीके से नहीं बन पाएंगे। अगर उसमें फ्लावर भी आपने फर्टिलाइज़र डाल के ज़्यादा दे दिए तो उस की मिट्टी में इतनी पावर ही नहीं होगी कि वो इतने फलों को प्रोड्यूस कर सके। तो अगर आपके घर में छोटी सी भी जगह है तो कोई फूल वाली बेल लगाने से अच्छा है आप उसमें पैशन फ्लावर की जो बेल है वो लगाएं, क्योंकि ये जो बेल है इसका जब फल बनता है तो फल इसका कितना ज़्यादा लाभदायक है आप सोच भी नहीं सकते। तो ये पूरी जो बेल है फलों से भर चुकी है। और दोस्तों आजकल काफ़ी सारी जो एयरलाइंस हैं, चाहे वो नेशनल एयरलाइंस हो चाहे वो इंटरनेशनल एयरलाइंस हो, वो पैशन फ्रूट का जो जूस है, जो पैशन फ्रूट है, इसको सर्व कर रही हैं अपनी एयरलाइंस में, क्योंकि इसके काफ़ी ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। और ये मार्केट में भी अगर आप लेने जाएंगे तो 200 से 250 रुपये किलो ये आपको फल मिलने वाला है, इतना महंगा ये फल है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात, इस ये जो फल है ये मार्केट में इतना ज़्यादा अवेलेबल भी नहीं है। आपको बड़े-बड़े जो शोरूम्स होते हैं वहीं पे मिलेगा, जैसे कि रिलायंस फ्रेश हो गया और जो बड़ी-बड़ी जो दुकानें हैं वेजिटेबल्स की, फ्रूट्स की, वहीं पे मिलेगा। तो ये कितना अच्छी बात होगी कि अगर ये पौधा आपके घर में ही लगा हो, आपका बाज़ार से पैसा भी आपको खर्च नहीं करना पड़ेगा और आपकी सेहत भी घर में अच्छी रहेगी। तो जो अमेरिका के लोग हैं, साउथ अमेरिका के, वो ज़्यादातर इसलिए बीमार नहीं पड़ते, उनके हार्ट प्रॉब्लम्स इसलिए कम होती है क्योंकि वहाँ पे घर घर में ये पौधा मिलता है। तो अगर कितना अच्छा होगा अगर इंडिया में भी ये घर घर में पौधा हम लगा सकते हैं, क्योंकि ये पौधा हर जगह बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। और अगर हम बात करें ये जो पौधा है साल भर हरा रहता है या फिर ये अपनी पत्तियां गिराता है, तो इसका आंसर है कि ये पूरे साल, जी हाँ पूरे साल ये हरा रहता है, यानी कि ये एक आपके गार्डन में ग्रीनरी भी मेंटेन करेगा, ग्रीनरी भी आपके गार्डन से ख़त्म नहीं होने देगा। जो बाकी पौधे होते हैं उसमें क्या होता है, वो गर्मियों में तो ठीक तरीके से चलते रहते हैं, लेकिन जैसे ही सर्दियां आती हैं, सर्दियों में उनकी पत्ती गिरने लगती है और आपके गार्डन में से ग्रीनरी कहीं ना कहीं कम होने लगती है। तो ग्रीनरी आपके गार्डन में से ये पौधा ख़त्म नहीं होने देगा। तो ये पौधा मैं तो आपको पर्सनली रिकमेंड करूँगा, आप लोग ज़रूर अपने घर पे ग्रो कीजिए। और इसमें पैशन फ्लावर में भी 2 से 3 कलर आते हैं। ये देखिए यहाँ पे जो फ्लावर लगा हुआ है, ये इसका जो फ्लावर है ये एक वाइट और पर्पल कलर का है, तो ये थोड़ा ओरिजिनल है। तो आप इसी कलर के पैशन फ्लावर को अपने घर में ग्रो कीजिए। इसमें एक लाइट पिंक आता है, एक रेड आता है। तो वो प्लांट मैंने आज तक नहीं देखा उसके फ्रूट उसके ऊपर लगे हुए, लेकिन ये एक लाइव एग्जाम्पल है कि इसके ऊपर फल भी लगे हुए हैं और फूल भी काफ़ी अच्छे आए हुए हैं, इसके ऊपर क्वान्टिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इसकी। तो आप इस प्लांट को अपने घर में ज़रूर ग्रो कीजिएगा। और दोस्तों अगर हम बात करें कि इस प्लांट को आपको फर्टिलाइज़र कौन-कौन से देने हैं, तो फर्टिलाइज़र अगर आप इसमें खाली गोबर की खाद भी देंगे तो भी वो इसके लिए सफिशिएंट रहेगी। अगर आप इसको अपने घर में ग्रो कर रहे हैं तो वो इसके लिए काफ़ी है। अगर आप एक फार्मर है, इसको ग्रो करना चाहते हैं तो वो एक अलग एंगल चला जाता है खाद देने का और इसकी प्रोडक्शन बढ़ाने का। और दोस्तों ये जो प्लांट है ये अगर आपने एक बार अपने घर में ग्रो कर लिया तो मैं ये दावा कर सकता हूँ कि मतलब आपके जो पूरे घर में हार्ट की जो प्रॉब्लम्स है उसमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि बड़े-बड़े जो डॉक्टर्स हैं वो भी बोलते हैं कि पैशन फ्रूट हार्ट पेशेंट्स को खाना चाहिए और उनको रिकमेंड करते हैं।
और एक और सबसे ख़ास बात, अगर आप इस पौधे को अपने घर में लगा लोगे तो इसमें अगर एक बार इसमें दो से तीन साल पुराना आपके प्लांट हो गया तो आपको इतनी फ्रूटिंग देगा कि आप खुद तो उसको खा ही नहीं पाओगे। अपने आसपास के जो पड़ोसी हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है, अपना गार्डन नहीं है खुद का, या फिर वो ग्रो नहीं कर सकते, इतनी स्पेस नहीं है, आप उनको भी खिला सकते हो। इस पर इतनी जो फ्रूटिंग है वो लगेगी। आप ये देख सकते हो पूरा जो पेड़ है ये भर चुका है फलों से, और जबकि एक नर्सरी में ग्रो किया गया है प्लांट। अगर एक खेत में या फिर इसको एक अलग तरीके से आर्च पे इसको चढ़ाया जाए, प्रॉपर इसकी केयर करी जाए, तो तो इस पर इतने फल लगेंगे कि आप पूछो ही मत। मैं खुद देख के हैरान हूँ कि इस पर कितने ज़्यादा फल लगे हुए हैं गाइज़। तो ये आपके सामने लाइव एग्जाम्पल है। और अगर हम इसको बात करें कि इसको कैसी जगह पे लगाना चाहिए, तो आप लोग इसको एक ऐसी जगह पे लगाइए जहाँ पे इसको सनलाइट प्रॉपर मिले। यानी कि आप इसको एक ऐसी जगह पे मत लगा दीजिएगा शुरू में जहाँ पे इसको सनलाइट ना मिले, या फिर किसी बड़े पेड़ की छाँव के नीचे ये रहे, क्योंकि ऐसी जगह पे क्या होगा, ये अपनी ग्रोथ ठीक तरीके से नहीं कर पाएगा और जो फ्लावर्स हैं, फ्लावर्स भी इस पर ज़्यादा नहीं आएंगे। तो इस बात का आपको अच्छा खासा ध्यान रखना है कि सनलाइट जो है वो इसको प्रॉपर मिले। तो मैंने आपको काफ़ी सारे फल दिखा दिए, वैसे आपको दिख ही रहा होगा अगर आप वीडियो को पॉज करके देखेंगे या फिर स्क्रीनशॉट लेंगे इस वीडियो में से, तो ये आप देख सकते हो कितने ज़्यादा इस पर फल लगे हुए हैं। और मेरे ख्याल से इसमें मतलब किलो में भी अंदाज़ा मैं नहीं लगा सकता कितने फल हैं। और आप एक चीज़ और कर सकते हो, आप इसके जो फ-, ये जो फ्रूट्स हैं आप इनको मार्केट में भी सेल कर सकते हो, क्योंकि इनकी मार्केट में भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। आप, अ, लोगों को अवेयर कर सकते हो पैशन फ्रूट के बारे में कि पैशन फ्रूट खाने के क्या बेनिफिट्स हैं और पैशन फ्रूट्स क्यों घर में लगाया जा सकता है, इसको घर में ग्रो करना कितना ज़्यादा आसान है। तो अगर आपने एक बार इसकी मार्केट डेवलप कर दी तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और घर में तो आप इसको लगाएंगे तो आप निरोगी तो रहेंगे ही। तो ये देखिए, ये है पूरी बेल। एक बार मैं आपको थोड़ी इसका दूर से भी ओवरव्यू दे देता हूँ। ये देखिए, ये यहाँ तक ये भी बेल जा रखी है पूरी, ये पूरी ऊपर यहाँ पे बेल फैली हुई है और आपको फ्रूट्स इस पर सारे में दिख रहे होंगे। ये पूरी यहाँ से बेल है और ये पूरी, ये देखिए, ये पूरी यहाँ से वहाँ तक ये बेल जा रखी है। ये पूरी, ये देखिए पूरी कितनी बड़ी बेल हो रखी है। और ये जो प्लांट है ये आपको आपके आसपास की जितनी भी लोकल नर्सरीज़ हैं वहाँ पे बड़ी आसानी से मिल जाएगा। छोटी नर्सरी पे आप पता मत कीजिएगा, आप किसी बड़ी नर्सरी पे पता कीजिएगा, क्योंकि बड़ी नर्सरी वाले इस प्लांट को रखते हैं। और एक बार मैं फिर बता रहा हूँ आपको, ऐसा ही पैशन फ्लावर लेना है जिसपे इस तरीके का फ्लावर आए। और बस थोड़ी आपकी ट्रस्टेड नर्सरी होनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे नर्सरी वाले झूठ भी बोल देते हैं कि हाँ सेम प्लांट है, वही है, ले जाइए। और फिर हम क्या होते हैं, उसको घर में लगा लेते हैं, दो साल बाद जब उसका पौधा बनता है तो हम सोचते हैं यार ये तो ज़मीन में लगा हुआ है प-, अ, प्लांट, और फ्लावर तो हम इसका, अ, वाइट और पर्पल चाहिए था हमें, लेकिन इस पर आ तो रहा है पिंक या फिर दूसरा कलर का। तो ये आप थोड़ा ध्यान रखिए कि एक ट्रस्टेड नर्सरी हो और थोड़ी बड़ी नर्सरी हो जो पूरी जिम्मेदारी से प्लांट सेल करती हो। और ये देखिए, ये है छोटा सा कटिंग से तैयार किया गया प्लांट। तो आप इस तरीके के प्लांट भी परचेज़ कर सकते हो नर्सरी से। ये सभी जो प्लांट है ये कटिंग से तैयार किए गए हैं, तो आपको ऐसे प्लांट नर्सरी में मिल जाएंगे और आप इन प्लांट्स को बहुत इजीली ग्रो कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइए, और इस वीडियो को अपने सभी फैमिली मेम्बर्स के साथ और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि वो भी इस प्लांट को अपने घर में लगाएं और इस प्लांट के बेनिफिट्स वो ले सकें। अब बहुत जल्दी मिलूंगा एक और न्यू वीडियो में। टिल then पेड़ पौधे लगाते रहिए और धरती को हरा भरा बनाए रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।